सुक्रवार को हातरस हाथ से के पीडितों से कॉंग्रेस सामसद रहुल गांदी ने मुलाकात की परिजन उनके गले से लिपट कर रोए रहुल ने सिर्वर हाथ रख कर सांथोना दी आतरस हाथसे में मां को खोने वाली एक बच्ची रोने लगी तो राहूल ने उसे समाला और गले लगाया पीडितों ने राहूल गांदी से अपना दर्द बया किया सत्संग में मचे बगदर से ड्रावने मंदर को याद किया एक पीडित ने बताया कि किस तरह से उनकी बेटी उनी की एक दूसरी बेटी की गोद में तड़क तड़क कर मर गई राहूल गांदी एक एक कर पीडितों के दर्द को सुनते रहे उन्हें मदद का भरोसा दिया और कहा कि वो इस मुद्दे को संसद में उठाए बहुत परिवारों को मुक्सान हुआ है काफी लोगों की मित्यू हुई है तो मैं इसको राजने की प्रिजम से नहीं कहना चाहता हूँ मगर प्रशासत की कमीड तो हुए जी और गल्तियां तो हुए कि ये पता लगाना चाहिए और शायद सबसे ज़रूरी बात कि कॉम्पेंसेशन सही मिलना चाहिए क्योंकि ये गरीब परिवार हैं और मुश्किल का समय हैं के लिए तो कॉम्पेंसेशन जादा से जादा और मैं यूपी के चीफ मिनिस्टर से बिंती करता हूँ कि दिल खोल के कॉम्पेंसेशन करें राउल जी आपने बड़ी बात मुहाबजे की कही है दो लाग की बात उन्होंने कही है तो मुहाबजा निश्टर पर ज्यादा उनको मिलना चाहिए क्योंकि बहुत जरीब लोग है इस समय उनको जरूरत है अब आपने छे महीने बात दिया एक साल बात दिया डिले किया उस और अभी है क्या अे तो वैसी मotव परास्दिशन की कविए और ने कहा कि जो औरवर पूलीश सष्टाहिए था वह नहीं था वहाइप बहुत दुख में हैं शोक मैं तो ऐसी सितुएशन में मैं मतलब उनकी जो स्थितियां की शीचुएशन इसको समझने की गोसिशioni की